Hi friends, welcome again. We are discussing about the different type of factors affecting the social and economic relation in the medieval Europe. So we have already discussed about the factor number one, environment. Now we are going to discuss about the factor number two, land use. कि ज़मीन का यूज़ कैसे होता था। तो देखिए, ज़मीन का यूज़ उस पर्टिकुलर टाइम में बहुत सारी टेक्नोलॉजी के ऊपर डिपेंड करता था कि किस प्रकार की टेक्नोलॉजी आपके पास अवेलेबल है, क्योंकि एक पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी आपको एक पर्टिकुलर क्रॉप के लिए आवश्यकता होती है। यदि उस टाइप की टेक्नोलॉजी आपके पास नहीं है तो आपका प्रोडक्शन है, आपकी यील्ड है, वो हमेशा कम रहेगी। तो इसलिए लैंड यूज़ कैसे किया जा रहा है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है आपका सोशल और इकोनॉमिक रिलेशंस एक पर्टिकुलर सोसाइटी में। Primitive agriculture technology, primitive agriculture technology का यूज उस समय होता था शुरुआती रूप में। तो ये ज्योग्राफी में आपने पढ़ा हो तो प्रीमेटिव एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी क्या होती है। प्रीमेटिव एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी में नॉर्मली आप देखोगे तो प्रोडक्शन के लिए नॉर्मली किसी स्पेसिफिक टाइप के जो मॉडर्न इक्विपमेंट्स होते हैं, मॉडर्न टूल्स होते हैं, उनका यूज़ नहीं किया जाता था। बेसिक टूल्स है उन्हीं का यूज़ किया जाता था। और नॉर्मली जो प्रोडक्शन होता है वो प्रोडक्शन इतना ही होता था कि जो पीजेंट्री क्लास है वो अपने परिवार का पालन पोषण कर पाए, उतना ही प्रोडक्शन वो कर पाते थे। Only mechanical aid available was plough. केवल एक जो एक ही सिंपल सा टूल जो वो यूज़ करते थे वो प्लो था, हल था, जिसको हम एक टूल बोल सकते हैं। बाकी सारा सिस्टम उनका एकदम बेसिक सिस्टम था। और ये प्लो था, ये भी कोई इस पे इस, इसमें भी कोई आगे कोई आयरन नहीं लगा हुआ था कि वो गहराई तक जुताई कर पाता। ये प्लो भी बेसिकली आपका लकड़ी का बना हुआ था जो कि ज़मीन को थोड़ा बहुत स्क्रेच कर पाता था। The plough was drawn by a team of oxen, जो बैलों की एक जोड़ी होती थी उसके द्वारा इसे खींचा जाता था। Scratch the surface of the earth and unable to fully draw out the natural productivity of the soil. Very labour intensive fields had to be dug by hand in every four years. तो इस प्रकार से प्लो भी एक वो मॉडर्न टेक्नोलॉजी नहीं था कि वो खेत खेत में गहराई तक जुताई कर पाए। उससे केवल खेत जो ज़मीन थी उसके ऊपर एक स्क्रेच टाइप सा ही लग पाता था, इतना गहराई तक उसे जुताई नहीं हो पाती थी। इसलिए खेत में प्रोडक्टिविटी को बढ़ाए बढ़ाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा इंटेंसिव लेबर का यूज़ करना पड़ता था, ह्यूमन लेबर का यूज़ ज़्यादा होता था। हर चार साल के बाद खेत में जो नेचुरल प्रोडक्टिविटी यानी खे, जो फील्ड है उसकी जो सॉइल है उस सॉइल को फर्टाइल बनाए रखने के लिए हर चार साल के बाद मैनुअल लेबर के द्वारा गहराई तक इसको खुदाई करनी पड़ती थी और ये सारी खुदाई हैंड लेबर यानी ह्यूमन लेबर का यूज़ करते हुए की जाती थी। तो इस प्रकार की प्रिमिटिव टेक्नोलॉजी से आप ज़्यादा प्रोडक्शन करना पॉसिबल नहीं हो पाता था। मेथड ऑफ क्रॉप रोटेशन, अब दूसरा तरीका ये होता है कि नॉर्मली ज़मीन में जो फर्टिलिटी है जो नेचुरल, क्योंकि उस समय किसी प्रकार के केमिकल फर्टिलाइजर्स का यूज़ नहीं होता था, तो ज़मीन में फर्टिलिटी को बनाए रखने के लिए एक तरीका ये होता है कि आप फसलों को चेंज करके बोएं। साइंस में आपने पढ़ा होगा कि यदि आप मटर और ये सरसों वगैरह जो इस प्रकार की फसलें उगाते हो तो जिनमें नीचे जड़ों में राइजोबियम होता है तो वो नाइट्रस ऑक्साइड को ज़मीन के अंदर बढ़ाने बढ़ाने का काम करते हैं, जिससे कि अगली जो फसल होती है उसका प्रोडक्शन अच्छा होता है। तो इसलिए मेथड ऑफ क्रॉप रोटेशन, तो इसीलिए वो एक क्रॉप रोटेशन के मेथड को यूज़ करते थे ताकि क्योंकि यदि रेगुलर आप एक ही प्रकार की फसल को उस पर्टिकुलर फील्ड में उगाओगे तो आपकी जो सॉइल है उसकी फर्टिलिटी है वो धीरे धीरे समाप्त हो जाएगी, डिस्ट्रॉय हो जाएगी। तो इसलिए वो लोग क्रॉप रोटेशन का सहारा लेते थे। Land was divided in half, ज़मीन है उसको दो भागों में बांट लिया जाता था। हाफ के अंदर wheat was planted in one side, autumn autumn time में, ऑटम सीजन में आधे में एक साइड में वीट का वीट को उगाया जाता था। While the other field was left fallow, उसके बाद जो दूसरा साइड था उसको फेलो यानी खाली छोड़ दिया जाता था। और rye was planted in in this land, और उसके बाद इस एरिया में राई को उगाया जाता था। तो इस प्रकार से दो अलग अलग टाइप की फसलों को एक साथ वो इस प्रकार से उगा रहे थे। And the next year vice versa soil slowly deteriorated, famines become common. और अगले साल इसी प्रकार से इसको वाइस वर्सा यानी कि वीट की जगह राई, और जहाँ पे राई उगाई थी वहाँ पे वीट को उगाते थे। तो धीरे धीरे क्या हुआ कि इससे सॉइल है उसकी फर्टिलिटी कम समाप्त होने लगी, जिसके कारण यूरोप में लगातार फेमाइंस आने लग गए, अकालों की शुरुआत हो गई। दे वर बिकेम कॉमन। अब अकाल आएंगे तो क्रॉनिक माल न्यूट्रिशन आ गया, प्रोडक्शन कम होगा, प्रोडक्शन कम होगा तो जो सिटीजन्स हैं उनको खाने के लिए कम ग्रेनरीज मिलेगा, तो उनमें न्यूट्रिशन पूरा फुलफिल नहीं हो पाएगा, तो बच्चों में और ज़्यादातर लोगों में माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाएगी। Life was difficult for the poor, और स्पेशली जो पुअर फैमिलीज थी उनके लिए जीवन है वो बहुत ही कठिन हो चुका था। Now the another factor for affecting the social and economic relations are, अब ये नहीं कि इन सब चीज़ों के लिए लॉर्ड्स ने कुछ कोशिश नहीं किया। The lords try to increase their income, lords ने हमेशा ये कोशिश की कि उनकी इनकम है वो बढ़ती चली जाए। Since it was not possible to increase output from the land, the peasants were forced to cultivate all land in the manorial estate and spend more time doing this than they were legally bound to. अब लॉर्ड्स थे वो चाहते थे कि उनकी इनकम लगातार बढ़े क्योंकि उन्हें ज़्यादा आर्मी की आवश्यकता होती थी, तो इसलिए उन्होंने धीरे धीरे क्या किया कि अपनी ज़मीन से मैक्सिमम आउटपुट को निकालने के लिए फार्मर्स को फोर्स किया कि वो उनकी ज़मीन के ऊपर ज़्यादा काम करें। कानूनी रूप से यदि आप देखोगे तो लॉर्ड को ये परमिशन थी कि वो किसी भी किसान के वीक में छः डेज होते हैं तो उसमें से तीन डेज, तीन दिनों के लिए अपने खेत में वो काम करवा सकता है, लेकिन लॉर्ड ने अपने खेतों से आउटपुट को बढ़ाने के लिए पीजेंट्स को फोर्स किया कि वो तीन दिन से ज़्यादा दिन भी उसके खेतों में काम करें, जिसके कारण धीरे धीरे पीजेंट्स वो क्या होंगे, डिससेटिस्फाइड होते चले जाएंगे। They started passive protest, तो इसलिए किसानों ने धीरे धीरे क्या किया, प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया। They spent more time cultivating their own fields, इसलिए धीरे धीरे किसानों ने अपनी ज़मीन को कल्टीवेशन करने में ज़्यादा टाइम देना शुरू कर दिया। They also avoided performing unpaid extra services, इसके अलावा इससे पहले वो लॉर्ड के लिए जो अनपेड सर्विस देते थे जिसके बदले में उन्हें कोई पेमेंट नहीं मिलता था, उनको भी उन्होंने धीरे धीरे अवॉइड करना शुरू कर दिया।
They came into conflict with the lords over pasture and forest land. धीरे धीरे पास्चर और फॉरेस्ट लैंड को लेकर लॉर्ड्स और किसानों के बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट होने लग गया। कॉन्फ्लिक्ट क्यों हुआ होगा मिडिवल सोसाइटी में? देखिए, प्रोडक्शन बढ़ाना है तो एक तरीका ये भी है कि आप एग्रीकल्चर फील्ड को बढ़ाओ। तो एग्रीकल्चर फील्ड को बढ़ाने का तरीका क्या है कि आप फॉरेस्ट को कट डाउन करो और जो पास्चर लैंड है जिसके ऊपर कैटल रियरिंग होती है उसको भी आप एग्रीकल्चर लैंड में कन्वर्ट कर लो। तो धीरे धीरे लॉर्ड्स ने क्या किया, अपनी ज़मीन को बढ़ाने के लिए इस पास्चर लैंड को उन्होंने एग्रीकल्चर फील्ड में चेंज करना शुरू कर दिया। लेकिन पीजेंट्स के लिए वो पास्चर लैंड थी वो एक इम्पोर्टेंट सोर्स थी जहाँ पर वो अपनी कैटल रियरिंग कर कर अपनी एक्स्ट्रा इनकम को जनरेट करते थे। तो और जो पास्चर लैंड थी वो नॉर्मली कॉमन लैंड के रूप में जानी जाती थी कि उसके ऊपर गाँव में रहने वाले सभी लोगों का इक्वल राइट्स माने जाते थे। लेकिन धीरे धीरे लॉर्ड्स ने उसको अपनी जो मैनोरियल स्टेट है उसके अंदर उसे इंक्लूड करना शुरू कर दिया, जिसके कारण जो ग्रामीण लोग थे, जो विलेजर्स थे, जो पीजेंट्री क्लास थे और लॉर्ड थे, उसके बीच में कॉन्फ्लिक्ट लगातार बढ़ता चले गया। And so these lands as resources to be used by the whole community, क्योंकि किसान लोग थे, पीजेंट्स थे, वो ये मानते थे कि फॉरेस्ट लैंड और पास्चर लैंड है वो एक तरीके से पूरी कम्युनिटी के लिए रिसोर्स है जिसका यूटिलाइजेशन पूरी कम्युनिटी के द्वारा किया जाना चाहिए। While the lords treated these as their private property, जबकि लॉर्ड्स थे वो इस पास्चर लैंड और फॉरेस्ट लैंड को अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी के रूप में ट्रीट कर रहे थे। उनका ये मानना था कि इसके ऊपर जो पीजेंट्री क्लास है उसका कोई अधिकार नहीं है, जिसके कारण इन दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स हैं वो लगातार बढ़ते चले गए। नाइन्थ क्लास में इसी से रिलेटेड हिस्ट्री में एक चैप्टर भी है जिसमें आपने पढ़ा होगा एनक्लोजर मूवमेंट। इसी एनक्लोजर मूवमेंट में यही हुआ था कि जो लॉर्ड्स हैं उन लॉर्ड्स के द्वारा इस पास्चर लैंड और फॉरेस्ट लैंड को एनक्लोज करना शुरू कर दिया था, उसके चारों तरफ एक बाड़ाबंदी शुरू कर दी थी, जिसके कारण वो उसके विरोध में पीजेंट्री पीजेंट्स के द्वारा वहाँ पे एक मूवमेंट की शुरुआत हुई जिसको बोलते हैं enclosure movement. Now the next factor is the new agriculture technology. अब धीरे धीरे हम मिडिएवल सिस्टम में आगे बढ़ रहे हैं तो कई प्रकार की नवीन प्रकार की एग्रीकल्चर से रिलेटेड टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट हम यूरोपियन सिस्टम में देख रहे हैं। By the eleventh century there is evidence of technological changes. Eleventh century में पहला जो एनवायरनमेंट में चेंज हमने देखा कि अब वार्म एनवायरनमेंट आ चुका है। इसके साथ साथ इसी समय हम देख रहे हैं कि टेक्नोलॉजी में भी कई प्रकार के चेंज आ रहे थे। Introduction of heavy iron tipped plough. अब जो आयरन का जो प्लो है उसके अंदर अब उसकी जो टिप है जो पहले लकड़ी की बनी होती थी अब वो आयरन की बन गई है। तो आयरन के बनने से क्या हुआ होगा कि अब उस हल के द्वारा ज़्यादा गहराई के अंदर जुताई करना पॉसिबल हुआ होगा। ज़्यादा गहराई में जुताई होगी तो बीज को ज़्यादा गहराई में डाला गया होगा तो ज़्यादा गहराई में नमी ज़्यादा होगी, मॉइस्चर ज़्यादा होगा तो प्लांट के उस बीज से प्लांट की ग्रोथ होने की संभावनाएँ बढ़ गई होंगी।
And the mould boards, और इसके द्वारा माउल्ड बोर्ड्स आगे पिक्चर में आप दिखाई देगा, उनका यूज़ करना शुरू किया गया। Dig much deeper and turn the top soil properly, जिसके कारण ज़्यादा गहराई तक डग आउट करना पॉसिबल हुआ और टॉप सॉइल है उसको प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज करना शुरू किया गया, जिससे कि ज़्यादा प्रोडक्शन हुआ होगा। Harnessing of animals to the plough improved. इसके अलावा जो पहले जो बैलों को यूज़ किया जा रहा था तो उनसे ये हल वगैरह में उस टेक्नोलॉजी को यूज़ नहीं किया जा रहा था, बल्कि एक नवीन टेक्नोलॉजी आई, न्यू टेक्नोलॉजी आई, जिससे कि उससे पहले ह्यूमन लेबर ज़्यादा था, ह्यूमन की जो <clears throat> मानव अपनी हैंड लेबर को ज़्यादा यूज़ कर रहा था, लेकिन अब जो एनिमल पावर है उसको यूज़ करना शुरू किया गया न्यू टेक्नोलॉजी के द्वारा। Instead of the neck harnessing the shoulder harnessing came to be use. अब देखिए पहले जो बैलों को यूज़ किया जाता था तो उनके क्या क्या करता, गर्दन के अंदर एक रस्सा बांधा जाता था और उसके पीछे वो बैल है वो हल को खींचता था, लेकिन अब उसी रस्से को क्या किया गया, गर्दन से हटाकर क्या कर दिया गया, उसके शोल्डर के ऊपर बाँध दिया गया, जिससे कि वो ऑक्स है वो ज़्यादा पावर के साथ उस हल को खींच पा रहा था। This enabled animals to exert greater power. और इस छोटे से चेंज ने क्या किया कि एनिमल्स की पावर है वो ज़्यादा ग्रेटर तरीके से अब किसानों ने यूज़ करना शुरू कर दिया। Horses were now better shod were iron horse shoes which prevented foot decay. इसके साथ साथ घोड़ों के अंदर भी नई टेक्नोलॉजी है कि घोड़ों में यदि आपने नाल का नाम सुना होगा कि घोड़ों का क्या होता है कि जो नीचे जो पैर होते हैं उन पैरों में जो आप नॉर्मली उनके बेटर सोड देखते हो हॉर्स, तो उनके जो नाखून होते हैं वो बढ़ने लग जाते हैं, तो वो धीरे धीरे टूट जाते हैं, तो घोड़ा उतनी गहरा तेज़ गति से चल नहीं पाता है। अब धीरे धीरे उसमें क्या किया गया, लोहे की नाल उनको पहनाई जाने लगी, जिससे कि वो किसी भी प्रकार के टेरेन में वो इजीली चल पाते थे और तेज़ गति से दौड़ पाते थे। तो ये भी एक नई टेक्नोलॉजी हॉर्स शू के रूप में आपको देखने को मिलती है। Another relations are the increased use of wind and water, every more water powered and wind powered mills. अब ह्यूमन लेबर की जगह पे जो विंड और वाटर पावर है उसको ज़्यादा यूज़ करना शुरू कर दिया गया किसी भी प्रकार के प्रोडक्शन प्रोसेस के लिए। Changes in land use switch from a two field to a three field system. पहले जो दो टू फील्ड सिस्टम था कि एक साइड में राई को उगाया जा रहा था और एक साइड में वीट को उगाया जा रहा था, इसको छोड़कर अब थ्री फील्ड सिस्टम को अडॉप्ट किया गया। और three field three field system में तीन अलग अलग प्रकार की फसलें, आधे भाग वन थर्ड के ऊपर वीट का प्रोडक्शन और वन थर्ड के ऊपर पीज यानी मटर का, बार्ली, ओट्स और बीन्स का यूज करना शुरू किया गया। अब देखिए आप सबको पता होगा पी, पीज मटर का हो गया पौधा, बार्ली हो गया, बीन्स हो गया, इन सबसे क्या होता है, ज़मीन के अंदर नाइट्रस ऑक्साइड बढ़ती है, जिससे कि ज़मीन की नेचुरल फर्टिलिटी है वो इंक्रीज होती है। और इसके साथ साथ इस प्रकार की फसलों से आपकी डाइट्स के अंदर ज़्यादा प्रोटीन आया होगा, तो ज़्यादा प्रोटीन आने से आपके डाइट में जो पहले जो न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम थी वो भी सॉर्ट आउट हो गई होगी। More protein in the diet of Europeans and their animals.
अब यूरोपियन और उनके एनिमल्स के अंदर ज़्यादा प्रोटीन उनकी डाइट में शामिल हो पाया। Increase in production, food availability double, जिसके कारण प्रोडक्शन है वो बढ़ गया और जो खाद्य की जो अवेलेबिलिटी थी, फूड प्रोडक्शन था, वो अब पहले की तुलना में डबल हो गया। The peasants could produce more food from less land. अब इस न्यू टेक्नोलॉजी के कारण जो नया सिस्टम, नई टेक्नोलॉजी आई, साथ ही नए प्रकार से जो थ्री फील्ड सिस्टम का जो पैटर्न आया, इसके कारण किसान अब उतने ही खेत में, उतने ही पीस ऑफ लैंड के ऊपर ज़्यादा प्रोडक्शन करने में सस्टेन कर पाए, ज़्यादा प्रोडक्शन करना पॉसिबल हो पाया। Average size of land reduced to 20 to 30 acre, reduced the amount of labour needed. This gave the peasants time for the other activities. अब पहले किसान फूड प्रोडक्शन के लिए बहुत बड़े बड़े फील्ड्स को यूज़ करते थे, लेकिन फिर भी प्रोडक्शन बहुत कम हो पाता था। लेकिन अब कम ज़मीन से ही ज़्यादा प्रोडक्शन होना पॉसिबल हो पाया। तो जिसके कारण क्या हुआ कि एवरेज साइज ऑफ लैंड है वो धीरे धीरे रिड्यूस हो गई। कि एक किसान पहले मान लीजिए हंड्रेड एकड़ पर प्रोडक्शन करके जितना प्रोडक्शन कर पा रहा था, उतना प्रोडक्शन वो ट्वेंटी एकड़ पर कर पा रहा था। तो हंड्रेड एकड़ पे पहले उसे जितना मेहनत करनी पड़ती थी, अब ट्वेंटी एकड़ पर उससे कम मेहनत उसे करनी पड़ रही होगी। तो जिसके कारण क्या होगा, इसके अलावा नई जो टेक्नोलॉजी आई उससे ह्यूमन लेबर है वो भी रिड्यूस हो गया। सो अब जो खेत के आकार छोटे होने लग गए तो reduce the amount of labour needed, कि अब जो लेबर की जो आवश्यकता होती थी वो रिड्यूस हो गया। और इसके कारण पीजेंट्स के पास दूसरी एक्टिविटीज़ के लिए भी धीरे धीरे टाइम बचना शुरू हुआ। उन्होंने दूसरी एक्टिविटी को भी इंजॉय करना शुरू कर दिया। Okay friends, thank you, bye bye.